हाय गाइस, देखिए कैसी है shehnaaz की तबीयत। shehnaaz की तबीयत को लेकर कुछ ना कुछ अपडेट आता रहता है। और देखिए अभी जो आया है कि एक न्यूज़ बार-बार आ रही है कि shehnaaz रात को sidharth का नाम लेकर बार-बार चिल्लाने लगती हैं। जी हाँ, ये बात आई तो कितना सच है ये। और गाइस कैसी है shehnaaz की हेल्थ, क्योंकि जब से कल से ये रिपोर्ट आ रही है बार-बार कि भाई shehnaaz को ऐसे हो रहा है, उन्हें रात को बार-बार sidharth का नाम लेने लगती हैं, चिल्लाने लगती हैं, तो फैंस बहुत परेशान हैं। क्योंकि देखिए कल एक न्यूज़ आई थी जो अभिनव शुक्ला और रुबीना दिलैक के थ्रू आई थी कि उन्होंने shehnaaz की मम्मी से भी बात करी है, shehnaaz से मिले हैं, कि उन्होंने कहा she is coping up, मतलब वो हालात का डट कर मुकाबला कर रही हैं। और उसके बाद इस तरह से न्यूज़ आना, तो गाइज़ मैं आपको सबसे पहले एक बात बताती हूँ कि देखिए जो sidharth की मम्मी की बात आई थी कि वो shehnaaz के लिए परेशान है, वो चाहती हैं वो काम पर जाएं, ये न्यूज़ बिल्कुल सही है कि उन्हें shehnaaz की चिंता है और वो चाहती हैं कि shehnaaz अपने आप को बिजी रखे। हाँ, उन्होंने खुद ने कोई इंटरव्यू नहीं दिया, लेकिन गाइस जो लोग मिलने जाते हैं उनसे बात होती है ना। अगर आप जाएंगे किसी से मिलने, उनका हालचाल पूछेंगे तो बातें तो होंगी ही, वो बताएंगी भी। और रही बात गाइस, देखिए shehnaaz के लिए कोई sidharth कोई फ्रेंड या कोई बॉयफ्रेंड जैसा नहीं था, आप समझ ही सकते हैं, लाइफ पार्टनर। जी हाँ, आपने देखा था बिग बॉस में कि जब sidharth एक हफ्ते के लिए सीक्रेट रूम में चले गए थे तो भी shehnaaz कैसे मुरझा गई थी। उन दोनों का झगड़ा हो जाता था तो shehnaaz की हंसी कैसे गायब हो जाती थी। इवन sidharth के भी, वो भी परेशान रहते थे, गुस्सा करने लगते थे। तो ये गाइस इतना ज़्यादा अटैचमेंट है उनको, तो ये ऐसे एकदम से सब कुछ सही नहीं होने वाला है कि वो एक हफ्ता हुआ या दस दिन हुआ और वो भूल जाएंगी और काम करने लगेंगे अचानक से। आप खुद सोचिए, कोई दूर का फ्रेंड है, कोई भी है, अगर आपके साथ ऐसा होता है तो क्या आपको उसकी याद नहीं आती? बार-बार आती है। इवन सपने में भी आते हैं, उनकी बातें बार-बार सपनों में भी घूमती हैं, नींद सही से नहीं आती है। और जिस इंसान के साथ आप दिन रात रह रहे हैं, लाइफ है आपकी, तो उस शौक से निकलने में तो गाइस बहुत टाइम लगने वाला है। जो हालात उनके बताए जा रहे हैं, ऐसा होगा, ज़रूर होगा। और देखिए इसीलिए sidharth की मम्मी को भी उनकी चिंता है, क्योंकि सबसे अच्छा तरीका यही होता है अपने आप को काम में बिजी कर लो किसी भी दुख से बाहर निकलने का। अदरवाइज एक ही चीज़ को बार-बार सोचते हुए आपको एक डिप्रेशन में जाने का खतरा रहता है। लेकिन गाइस आप लोग बिल्कुल भी चिंता मत करिए, बिल्कुल पैनिक होने की जरूरत नहीं है। देखिए पूरी फैमिली उनके साथ है, सपोर्ट कर रही है, वो इस सिचुएशन से फाइट बैक जरूर करेंगी। जी हाँ, thank you.